हेलो दोस्तों, welcome to my channel doctor vlogger. और आप अभी इस वक्त देख रहे हैं मेरे हाथों में है सुपारी। जी हाँ, आपने सही सुना, इसको सुपारी भी कहते हैं। और ये है फ़िलहाल ये Areca nut, जो कि मैंने इसका पका हुआ जो है फल अपने हाथों में लिया हुआ है। और ये नट भी नहीं होता है, एक्चुअली ये बेरी होता है। तो जिसको हम सुपारी कहते हैं, मतलब betel nut जिसको हम कहते हैं, वो इसकी बीज को कहते हैं। जब ये ड्राई हो जाता है, पहले तो एक फूल के फॉर्म में होता है, फिर ये कच्चा होता है, बिल्कुल हरे हरे रंग का होता है। कच्चा होने पे ये बिल्कुल हरा होता है, लेकिन जब पकने के बाद इसका कलर बहुत ही खूबसूरत लगता है, कुछ ऑरेंजिश रेड जैसा लगता है। आपको देख के लगेगा कोई बहुत ही टेस्टी सा फल है, लेकिन सूखने के बाद इसके अंदर से निकलती है इसका, इसकी सीड, जिसको हम कहते हैं betel nut, जो कि पान के, के साथ जो है खाया जाता है। ऐसे भी लोग उसको खाते हैं। लेकिन इसका आपको पता है कि इसका जो केमिकल कंपोजिशन क्या है, उसमें एक एल्कोलाइड होता है जिसको हम कहते हैं एरिकोलिन। ये एरिकोलिन की वजह से ही समझ लीजिए कि हम जब इसको खाते हैं ना तो ये एडिक्टिव होता है। हम इसके थोड़े से जो होते हैं वो आदी बनते चले जाते हैं, थोड़ी ये हमारी आदत में आता चला जाता है। और ये एक स्टिमुलेंट जो है, एक सिमिलर स्टिमुलेंट की तरह एक सिमिलर इफेक्ट लगता है हमारे ऊपर, जैसे निकोटिन का होता है, जिसकी वजह से इसको खाने के बाद थोड़ा यूफोरिया फील होता है। यूफोरिया मतलब आपको थोड़ा अच्छा सा लगेगा कि आपको कुछ गुड फील हो रहा है। इस तरीके से इसका असर हमारे दिमाग पर पड़ता है। लेकिन प्रेगनेंसी में ये बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है, क्योंकि अगर प्रेगनेंसी में कोई पान खाता है या betel nut खा रहा है तो उसमें जो है इसका जो आउटकम होता है बहुत ही एडवर्स होता है बेबी के ऊपर और साथ ही साथ ये बॉडी के ऊपर। ये क्या होता है, प्रीटर्म बर्थ कराता है, मतलब जो बच्चा होता है वो वक्त के पहले ही पैदा हो सकता है, ऐसा इसके साथ जो है रिस्क एक जुड़ा होता है। साथ ही साथ बच्चे की जो ग्रोथ होती है वो बहुत कम होती है, वेट बहुत लो होता है, हाइट भी बच्चे का बहुत ही ज़्यादा कम होता है। तो इसलिए जो है बच्चा जो है वो माँ के पेट में जहाँ वो सबसे ज़्यादा सेफ होता है, वहाँ पर कैंसर से जुड़े हुए जो कंपाउंड है उससे जो है इसका आमना सामना पहले ही हो चुका होता है। तो बेनिफिट क्या है, इसको खाने के बाद थोड़ा अच्छा सा फील होता है कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, थोड़ी खुशी महसूस होती है, हम थोड़ा चौकन्ने अलर्टनेस हमको लगती है, थोड़ा भूख ज़्यादा लगता है और साथ ही साथ जो हमको लगता है कि डाइजेशन अच्छा हो रहा है। लेकिन ये ऐसी कोई बहुत ही कहते हैं ना बड़ा बेनिफिट नहीं है कि हम इसके जो है नुकसान को छोड़ दें कि हमें एक बहुत ही गंदी सी लाल रंग के दांतों वाली ये स्माइल देता है, दांत हमारे ख़राब होते हैं, टूटते फूटते हैं दांत हमारे, उसमें तीत टीके होता है, हमको डिपेंडेंसी आ जाती है, हमें एक आदत और नशा जैसा होता है। जब हम इसको छोड़ते हैं तो हमें विड्रॉल सिम्टम आता है, चिड़चिड़ापन या कुछ अच्छा नहीं लगना, मुँह सूखा सूखा सा लगना हमको ऐसा लगता है। और मुँह में और गले में ये कैंसर को पैदा करने का जो है एक स्टिमुलेंट दे देता है, इफेक्ट हमारे ऊपर दे देता है। और अगर बच्चे पैदा होने वाले हैं तो फिर वो लो बर्थ वेट के साथ पैदा होंगे। वैसे यूनानी और आयुर्वेदा में इसको जो है दवाओं में भी इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इस, इसको खाने के बाद ना आपका मुंह लगेगा थोड़ा सा कसैलापन सा आया है, थोड़ा सिकुड़ सा गया है, तो इसके अंदर जो एक कॉन्स्ट्रिक्शन की जो इफेक्ट होता है उसकी वजह से ये दवाओं में भी यूज़ होता है लिकोरिया में, और breast feeding के ज़रिए भी ये बच्चे में पास होता है, इसके जो भी साइड इफेक्ट होते हैं। इसलिए ना खाना इसको ज़्यादा ही बेहतर होता है, बस देख कर इस खूबसूरती को सराह लिया जाए।